Hello friends, welcome back to my channel. मैं Sneha. आज मैं आपके साथ कुछ creysenthimam पे बात करने वाली हूँ। तो देखिए अभी मेरे गार्डन में फूल कितने प्यारे प्यारे से खिले हुए हैं। उधर एडेनियम भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी ब्लूमिंग कर रहे हैं इस समय। और ये देखिए हिबिस्कस, आप कलियाँ देखेंगे तो कलियाँ क्वान्टिटी क्वांटिटी देखिए कितनी ज़्यादा है, पूरा मतलब हैवी एकदम से पूरे प्लांट कलियों से भर गए हैं। ये देखिए हर ब्रांच पे कलियाँ हैं। और ये देखिए इसमें ऐसे फूल आते हैं। इधर येलो वाले में भी बहुत सारी कलियाँ आई हुई हैं, कल खिलेंगे शायद इसके फूल। आज मैं बात करने वाली creysenthimam पर। तो creysenthimam को हमको पिंचिंग कैसे करनी है, कब करनी है और कितने दिनों तक करनी है। तो जैसे आपने कटिंग लगाई है जुलाई में या फिर जून में भी कुछ लोग लगा लेते हैं, मैंने भी पंद्रह जून के बाद कटिंग कुछ लगाई थी। तो जैसे मैंने दो तीन चार बार पिंचिंग इनकी कर दी है। प्लांट की कंडीशन दिखाऊं तो प्लांट देखिए काफ़ी अच्छे घने हो रहे हैं। और ये देखिए अभी थोड़ा सा देखिए ग्रास ऊपर का अटैक हो रहा है यहाँ पे। तो इनको मुझे थोड़ा सा सबको ना स्टिक देना पड़ेगा, स्टिक से मतलब इनको थोड़ा सपोर्ट देना पड़ेगा, नहीं तो ये ऐसे गिरने गिरने जैसे हो रहे हैं। देखिए इस ब्रांच की मैं दिखा दूँ अगर, तो इसकी मैं पिंचिंग नहीं कर पाई, ये शायद उधर दबा हुआ था तो इसकी पिंचिंग ठीक से नहीं हो पाई है, ये दिखा दूँ। तो देखिए इधर के प्लांट शेप में है और इधर का जो है ना आज इसकी भी कुछ की पिंचिंग की थी, तो इधर का जो प्लांट है ये थोड़ा सा डी शेप हो गया है। तो टाइम टाइम से पिंचिंग अभी आपको ये अक्टूबर का जो मंथ है ना, इस पूरे अक्टूबर आपको पिंचिंग करनी है। अक्टूबर नवंबर तक आप पिंचिंग कर सकते हैं, उसके बाद आप पिंचिंग फिर बंद कर दीजिएगा, क्योंकि दिसंबर से जब बहुत सुंदर इनमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। अगर आप अभी पिंचिंग बंद कर देंगे ना तो अभी से कलियां बनने लगेंगी और फिर उतने ज़्यादा फूल आपको नहीं मिलेंगे जितनी क्वांटिटी में आपको मिलने चाहिए। तो इस तरह से देखिए पिंचिंग आप करते रहिए। अभी ये पूरा अक्टूबर का मंथ कीजिएगा और नवंबर में भी कीजिएगा। तो इतने दिनों तक आप पिंचिंग इनकी करेंगे तो आपके प्लांट काफ़ी ज़्यादा घने हो जाएंगे। अगर आप नर्सरी से प्लांट लेकर के आते हैं और प्लांट में जैसे ज़्यादा ब्रांचेस नहीं हैं तो आप उसको भी पिंच करके उसके भी चाहे तो उसकी पिंचिंग की हुई ब्रांच की कटिंग भी अभी लगा सकते हैं, क्योंकि अभी भी आप कटिंग ग्रो कर सकते हैं। थोड़ा लेट से फ्लावरिंग होगी उसमें, लेकिन वो तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए पिंच करने करते रहने से ना ब्रांचेस हमारी घनी होती है। देखिए एक एक कटिंग ही लगाई हुई है और कितने अच्छे प्लांट हमारे घने घने से हो रहे हैं। तो लेकिन सबको इनको थोड़ा सा स्टिक की ज़रूरत है ताकि अच्छे से खड़े रह सकें। तो शुरू से थोड़ा ध्यान नहीं दिए या तो थोड़ा मिट्टी भर के इधर झुक गया है प्लांट मेरा, थोड़ा सा इनको मैं और सपोर्ट दे दूँगी। तो इस तरह से देखिए सबकी पिंचिंग ऊपर ऊपर की टिप की पिंचिंग आपको कर देनी है ताकि आपका प्लांट काफ़ी ज़्यादा घना बने। साथ में आपको इसमें थोड़ी सी गोबर की खाद या तो आप थोड़ा डीएपी के दाने भी दो चार दाने आप डाल सकते हैं इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए। मैंने भी मंगाया है डीएपी, इसी के लिए ख़ास मंगाया है। तो चार चार दाने मैं शाम को इनको सबको दे दूँगी इनकी अच्छी ग्रोथ के लिए, तो आप लोग भी दे सकते हैं।
और बाकी बहुत सारे हर प्लांट में तो नहीं डालते, लेकिन creysenthimam और डहेलिया में मैं डीएपी का यूज़ करती हूँ और बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलता है, बहुत ही अच्छा, क्योंकि इनको फास्फोरस भी ज़रूरत होती है। और देखिए इस इस प्लांट को मैंने बहुत कम पिंच किया था तो इसकी ब्रांचेस काफ़ी ज़्यादा लंबी लंबी सी हो गई हैं। इधर ये ब्लीडिंग हार्ट भी इसी में डिस्टर्ब कर रहा है, पता नहीं उधर जा ही नहीं रहा ये, पता नहीं क्यों ब्रांचेस की। तो ये देखिए ये ब्रांचेस बहुत लंबी लंबी हो गई हैं, तो इनको हम थोड़ा सा ज़्यादा पिंच कर देंगे। ये देखिए ऊपर की टिप से भी नीचे तक थोड़ा आ करके तो प्लांट हमारा ज़्यादा घना हो जाएगा। ये देखिए जो प्लांट आपने पिंच नहीं किया है उसकी ज़रूर अभी पिंचिंग कम से कम दो तीन बार तो बिल्कुल अभी कर ही दीजिए, तो आपके जो प्लांट है ना काफ़ी अच्छे घने हो जाएँगे। ये देखिए इतने सारे, इनकी हम छोटी छोटी कटिंग भी चाहे तो लगा सकते हैं, लेकिन मैं तो नहीं लगाऊँगी, ये ज़्यादातर सारे एक ही कलर हैं,
तो इतनी ज़्यादा प्लांट की ज़रूरत नहीं है मुझे। तो बस फ्रेंड्स यही बताना था पिंचिंग के बारे में। आप इनको अब धूप धूप में भी शिफ्ट कर सकते हैं अपनी जो कटिंग है ना। मैंने तो जब से लगाई है तब से ये धूप में ही पड़े हुए हैं। लगभग मुझे जुलाई, अगस्त, सितंबर तीन महीने से हो गया यहाँ पे छत पर पड़े हुए। और जब रिपोर्ट किया था उसके बाद से मैंने इनको यहीं पे शिफ्ट कर दिया था। आज देखिए मेरे गार्डन में एक अडेनियम भी प्यारा सा खिला हुआ है।
अभी जो अभी अभी थोड़े दिन पहले ही ग्राफ्ट किया था, न्यू कलर है। ये देखिए कितना सुंदर सा कलर है, ये देखिए छोटा सा ही प्लांट है।
तो इस तरह से तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।